जैहिंद एवरिवन आप सभी का स्वागत है शातियों आज हम लोग बात करेंगे इंगलीज के शेट नमबर 11 के बारे में और ऐसे ही करते करते सातियों हम लोग 50 पलस एक दिन जरूर सेट कर लेंगे और उमीद है कि ये मन्त के अगले मन्त तक मतलब शेटेंबर के 15 से 20 सेटेंबर तक हम लोग शारे सबजेक्ट का 50 से जयदा सेट कर लेंगे और कोश्चन आने की उमीद भी हम लोग जयदा से जयदा करने लगेंगे साथियों आपको पता है जो बच्चे एक्जाम देते हैं मतलब मैंने एक्जाम दिया है साथियो NDA हो macunes की एक्जाम मैंने दिया है तो मुझे पता है कि के क्शिण आते हैं तो इसलिए मैं कहता हूँ आप लोगों शे कि आप जहां भी परते हो भाई प्लीज उस लेवल का question बनाओ और सबसे पहले मैं एक भी चीक बोलता हूँ इसका मैं कोई तोर नहीं है अगर आप ये भी बना के साथ हो चले जाते हो अगर सही सही आपके पास concept के साथ ये है तो PYQ है तो साथ आप exam में इतना अच्छा कर जाओगे जिसकी आपको भी कलपना नहीं होगी प्लीज PYQ हर chapter का बनाईए math हो तो math का बनाईए physics, chemistry, biology, history, geography आज मेरा एक history का वीडियो हैगा उसमें मैं एक ऐसा question बताऊँगा अनगिनत ऐसे question बताऊँगा जो आपको repeat आ रहे है ठीक है तो मतलब question अब आएंगे भी कहां से repeat ही होने लगेंगे साथ यो बस concept आप लोग पढ़ो और PYQ लगाओ और मौक दो जैहिन तो चलते हैं पहला question हाँ अगर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए लाइक कर दीजिए comment में जरूर लिखिए पहला question साथियो कल भी मैं इस type का question बताया था और यह अपने आप में important है He entered the BJP साथियो मैंने कल बताया था entered के साथ आप क्या लगाओगे into लगाओगे लेकिन उस case में लगाना है जहां involvement की बात होगी involvement मतलब involve हो रहा है कोई चीज़ तो उसमें लगाना चाहिए बिल्कुल यह question जो पहला आप देख रहे हो He entered into होगा क्योंकि साथियो यह BJP में शामिल हो रहा है इसलिए he entered into the BJP इसमें involvement हो रहा है दूसरा question साथियो He entered does the BJP office साथियो यह involvement नहीं है यह सामिल होना नहीं है यह तो BJP office में जा रहा है तो इसके साथ कोई preposition नहीं लगाएंगे याद रहे entered के साथ तभी preposition लगेगा जहां involvement की case होगी ठीक है और entered के साथ preposition बिल्कुई मत लगाना कभी भी लेकिन सिर्फ involvement की case में आप लगा सकते हो वो भी into okay question number third है the police will investigate does this matter साथियो आपको पता है investigate के साथ कोई भी preposition आता ही नहीं important है बहुत important question साथियो मैं लाता हूँ आप लोगों के लिए daily और खुद लिखता हूँ साथियो अभी हमारे पास वो साधन नहीं है जो औरों के पास है तो धीरे धीरे करके हम लोग वो भी इखटा करेंगे एक ना एक दिन और आपका प्यार आपको support मिलता रहे तो अच्छे से और classes आएगी और अच्छे तरीके से लिखा हुआ आएगा तो और मज़ा आएगा लेकिन अभी जैसे आ रहा है सिर्फ आप content पर ध्यान दो साथियो कैसे कहां कैसे लिखा हुआ इस पर भरोशा ना करें सिर्फ आप content पर ध्यान दें कैसे content मिल रहे हैं आपको तो investigate के साथ साथियो कोई proposition नहीं होता है question number four he deals dash diamond आपको पता है deals के दो question आते हैं एकदम exam में deals के साथ in लगाना तब जब बात करते हैं हम trade की शामान की और deal with होता है person के साथ deal with person होता है साथियो deal in trade होता है मतलब यहाँ पर he deals dash diamond diamond की बात आएगी तो diamond तो साथियो एक शमान है इसलिए deal in लगेगा question number five भी बहुत important है the judge can't deal dash culprit लगो यहां culprit क्या है साथियो एक आदमी है तो deal with होगा ठीक है मैं हर एक concept पर question लाता हूँ ताकि आप लोग बाद में यह न कहो आया question number six साथियो I will discuss dash this topic साथियो मैं आपको बताता हूँ मैं daily one sort revision कराता हूँ तो इसका मैंने अच्छे से revision भी कराऊंगा साथियो discuss के साथ कोई preposition आता ही नहीं है यह भी लिख लो बहुत important है discuss, describe और explain ठीक है इसके साथ कोई preposition नहीं आता जैसे हैं लोग बोलतेते हैं I will discuss about this topic बिल्कुल नहीं आता preposition यह भी important है अपने आपने explain about this topic describe about यह सब बोलते हैं बिल्कुल नहीं होता है ठीक है about नहीं यूज होता है question number seven है dash working hard he failed यह option था वहाँ पर in spite दूसरा option था in spite of तीसरा था despite और चौधा था despite of मतलब despite of था और none था ठीक है despite नहीं था despite of था तो साथियों आपको पता है क्या होता है in spite यह error में जैदा आपकर पुछता है यह वाला question in spite of is equal to despite दोनों का मतलब होता है के बावजूद in spite of is equal to despite होता है यह भी लिख लिजिएगा मैं सारे लिख लिख लिया हूँ तो आपको दिक्कत नहीं होगा dash working hard he failed मतलब in spite of working hard he failed या आप despite working hard he failed भी बहु सकते है question number 8 है we can't catch big fish dash small rod साथियों आपको पता है कभी भी weapons की बात आएगी equipment की बात आएगी instrument tools की बात आएगी हमेशा वहाँ पर width लगाएगा यह भी important है ठीक है और question number 9 है apples are sold dash kg साथियों आप लोगों को मैं बता दू कभी भी weight care या measurement की बात आएगी वहाँ पर हमेशा buy लगेगा साथियों आपको पता है मैं इतना अच्छा से question से बता रहा हूँ आप भी जाके देखो कहीं भी यह सब content आपको बहुत जल्दी नहीं मिलते हैं अच्छे teacher ही परहा पाते हैं साथियों we should aim dash an idea aim का बहुत important BVI question होता है हमने PYQ भी है aim at होता है aim के साथ at लगता है astonist के साथ भी क्या लगता है साथियो at लगता है ठीक है तो कुछ आपने 10 question कर लिए और मैं आज मैंने 32 preposition fixed preposition आप लोगों को one sort revision में रखा है ताकि आपको याद हो जाए तो यहाँ पर आगे है one sort revision पर साथियों बहुत अच्छा इसका PDF भी आपको मिलता रहेगा telegram group पर तो आप join होते रहिए यहाँ पर link दिया हुआ पहला है entered के साथ into लगता है कब जब involvement की बात होगी तो मैंने बता दिया investigate के साथ कोई preposition नहीं आता है deals in trade होता है और deals with person होता है discuss describe और explain के साथ about तो हम लोग यूज करते हैं लेकिन about यूज आता ही नहीं है preposition उसके बाद in spite of is equal to despite मतलब in spite of होता है और despite of नहीं होता सिर्फ despite होता है इसका मतलब होता के बावजूद weapons, equipment, instrument, tools के साथ हमेशा क्या यूज करोगे with का यूज करोगे ठीक है उसके बाद बात करते है weight and measurement के साथ आप use buy करोगे उसके बाद बात करे weight and measurement के साथ buy करना है aim के साथ at बता दिया है accountable for होता है साथियो drop to होता है passion for होता है rely on होता है मैंने ये पित्रे भी कराया था wonderful के साथ बहुत important है about होता है ठीक है astonist के साथ भी add होता है apply for होता है apply के साथ साथ योग क्या होता है for का यूज होता है ask for होता है weight for होता है apology for होता है for लिखा हो है साथ for for protect हुआ recover हुआ या suffer हुआ इसके साथ from का यूज किया जयता है protect from ठीक है, interested के साथ in लगाते हो, jealous के साथ off लगाते हो, junior के साथ two लगाते हो और जो भी डिग्री, I.O.R. डिग्री है, उसके साथ भी two लगता है, elder two होता है, junior two होता है, prefer two होता है ठीक है, उसके move के साथ भी two लगता है, need for, need for, listen भी बहुत important है, listen to उसके बाद बात करें apply for होता है साथियो मैं बता दिया है excel ये भी important है आपकी exam का है excel के साथ in होता है capable of होता है insisted on होता है क्योंकि मैंने उस साल exam दिया था cure of illness होता है cure for treatment होता है ठीक है और increase के साथ in लगाओगे उसके बाद true के साथ two लगाओगे ठीक है जो भी है सात्यों मैंने important important सारे question आज दिये हैं और कल मैंने 50 कल लेने का मेरे संबाबना है तो मैं मैंने कहा था आपको मैं अच्छे से आपको भी करा दूँगा fixed preposition उसके बाद अगला topic मुझे जहां तक लग रहा है adjective लेना चाहिए और बस जैसा ही आप लोगों का demand रहे तो ठीक है नहीं तो मैं अपने हिजाब से तो चलता ही हो तो जैहिंद जैभारत बंदे मात्रम अगर अच्छा लगे तभी like share और कमेंट में जै इसका आप screenshot भी ले सकते हैं साथियो अपने सहुलियत के लिए